देखिए, वहाँ जो असरदार नेता हैं Maharashtra के, उनका एक अपना अलग प्रभाव हो सकता है, लेकिन अखिलेश जी जाके वहाँ कै वोट दिलाएंगे, ममता जी जाके कै वोट दिलाएंगे, जिनका वहाँ कुछ नहीं है तो कै वोट दिला पाएंगे। उनके रैली करने से कोई असर नहीं है। पूरे प्रदेश में, पूरे देश में, चाहे Maharashtra से लेके गोवा से लेके गुजरात से लेके बंगाल तक, कहीं किसी की दाल गलने वाली नहीं है। जनता मन बना चुकी है और विपक्ष खुद मन बना चुका है माननीय नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए। ये तो फिर जन, जनता को दिखावा करने के लिए सब काम हो रहे हैं।
जनता को दिखावा करने के काम हो रहे हैं, लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, कांग्रेस अभी तक इन चीज़ों में भी पीछे है। सत्रह सीटें इंडिया अलायंस में कांग्रेस को मिली, लेकिन अभी तक उम्मीदवारों की नाम ही नहीं तय हो पाए। हालांकि उनका कहना यही है कि अमेठी या रायबरेली से गांधी परिवार से ही कोई लड़े, लेकिन अभी तक चीज़ें क्लियर नहीं है कुछ भी।
क्यों उनका विषय है। उत्तर प्रदेश में छः महीने में एक भी रैली हुई, चाहे सपा हो, कांग्रेस हो, बसपा हो, कोई काम हो रहा है? ये लोग वाकओवर दे दिए हैं कि आप जीतिए, हम लोग आपके साथ हैं।
राहुल गांधी ने कल अपनी रैली, जब ये यात्रा मुंबई में ख़त्म नहीं होनी होती, ये धारावाही में ख़त्म होती। भारत में लड़ाई कौशल और दलाल के बीच है, जो इसका मतलब कौशल से धारावी और दलाल से मतलब अडानी, इसलिए मैं इस यात्रा में न्याय शब्द जोड़ दिया है।
देखिए, न्याय की बात अगर राहुल जी करते हैं तो देश में, प्रदेश में और उनके साथ रहने वाले लोग मिल कर के देश में भी सरकार चलाए हैं। क्या पिछड़ों को न्याय दिया? मुसलमानों को न्याय दिया? दलितों को न्याय दिया? अभी विभाग मिले मुझे आज चौथा दिन है। लंबे समय तक मुसलमानों ने कांग्रेस को वोट दिया। उनके विकास के लिए धरातल पे काम करने के लिए कर्मचारी नहीं है, जो अधिकारी हैं उनको चलने के लिए साधन नहीं है। बात तो बहुत करते हैं। बीजेपी और अल्पसंख्यक के बीच में सिर्फ इन लोगों ने खाई बना रखी है। कभी उन लोगों ने अल्पसंख्यक के विकास की बात नहीं सोची। पिछड़ों में नाई, गोंड, पाल, प्रजापति, बिंद, केवट, मल्ला, राजभर, चौहान, आर्य, कर्कबंसी, बंजारा, बहेलिया, खंगार, इनके विषय में कभी सोचा? कभी इनके दिमाग में बात नहीं आई। आज जिस न्याय की बात करते हैं तो अन्याय तो कांग्रेस ने किया, सपा बसपा ने किया। ये सभी लोग मिलकर के पिछड़ों का, दलितों का, अल्पसंख्यकों का हक लूटे हैं। इनके विकास के लिए काम नहीं किया। काम अगर कोई कर रहा तो nda सरकार। आज केंद्र सरकार की नई योजना है कि जो मदरसे हैं अल्पसंख्यक समाज के, उसमें केंद्र सरकार पैसा दे करके साठ चालीस के राज्यांश में साठ परसेंट केंद्र का और चालीस परसेंट प्रदेश सरकार का, जो मदरसे हैं उसमें हिंदी, मैथ और जो भी विषय और कॉलेजों में चलते हैं, एक समान शिक्षा की व्यवस्था के लिए सरकार कटिबद्ध है। ये काम क्यों नहीं कांग्रेस ने किया, सपा ने क्यों नहीं किया, बसपा ने क्यों नहीं किया? उनके विकास के लिए जो योजनाएँ हैं, क्या योजनाएँ उनकी बनी, कुछ हुआ? एक भी योजना बता दें। आज तो जितने भी आवास बन रहे हैं उसमें उसका सबसे ज़्यादा लाभ अल्पसंख्यक को मिल रहा है। राशन बंट रहे हैं उसका सबसे ज़्यादा लाभ अल्पसंख्यक को मिल रहा है। उज्ज्वला योजना का लाभ सबसे ज़्यादा उनको मिल रहा है। क्योंकि गरीबी मुसलमानों के बीच में उन्होंने गरीबी पाल के रखा कि ये गरीब रहेंगे तो ये शिक्षित हो जाएंगे तो अधिकार की बात करेंगे, अशिक्षित रहेंगे तो ये सिर्फ नफरत इनको बताया जाएगा, नफरत की बात करेंगे। ये कांग्रेस, सपा, बसपा ने मिलकर किया है।
एक बड़ा सवाल है जिस तरह से वो सीए की मांग को लेकर के नागरिकता संशोधन अधिनियम सीए को लेकर इसके कार्यान्वयन पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे।
देखिए, लोकतंत्र की यही सबसे बड़ी खूबी है कि आप अगर संतुष्ट नहीं तो जाइए सुप्रीम कोर्ट और उनको पढ़ना चाहिए। उसमें साफ साफ लिखा है कि जो अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से लंबे समय से शरणार्थी भारत में आए हैं वो भारत की नागरिकता चाहते हैं। तो उस आदेश में साफ साफ लिखा हुआ है कि छह गैर मुस्लिम जातियां, नाम भी चिन्हित है कि फला फला जाति है, इनको नागरिकता देने का है, न कि छीनने का है। ओपन गृह मंत्री जी ने प्रेस वार्ता करके बता दिया। ये तो सिर्फ बता रहा हूं ना कि मुसलमानों के विकास के लिए नहीं, उनको हमेशा नफरत की बात सिखाते हैं और नफरत की बात सिखा करके वोट की राजनीति करते हैं। हम तो आपके माध्यम से अल्पसंख्यक समाज से कहूँगा कि ये नफरत की जो बीच की खाई है इसको ख़त्म करो। आओ, मौका एक बार हमारे साथ आओ, हम आपको दिखाते हैं विकास कैसे होता है। आपके पा, पास या आपके साथ कहीं भी पूरे प्रदेश में कहीं जुल्म जाति अत्याचार हो रहे हैं, आप हमसे मिलो, अन्याय नहीं होने देंगे। योगी जी की सरकार है, मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने ये दिखाया कि सात साल में एक भी दंगे नहीं हुए, कहीं कर्फ्यू नहीं लगा। सपा की सरकार में दंगे हुए, कर्फ्यू लगे। कांग्रेस की सरकार में बड़े पैमाने पर दंगे होते थे, कर्फ्यू लगते थे। तो ये सब चीज़ें समाप्त हो रही हैं। हम लोग विकास की बात करते हैं, हम विकास के रास्ते पर ले चलने चाहते हैं, हम भाईचारा मिल्लत चाहते हैं, हम नफ़रत नहीं चाहते। तो हम उनसे कहूँगा कि वो नफ़रत की भाषा छोड़ें और मिल्लत की, भाईचारा की भाषा को अपनावें और विकास के रास्ते पर चलने के लिए वो भी कंधे से कंधा मिलाकर चले।
आपने कहा अल्पसंख्यकों के लिए जो है भारतीय जनता पार्टी या एनडीए सरकार बड़ा मजबूती से काम कर रही है। वहीं पे कहीं ना कहीं जिस तरह से अवैध फंडिंग का मदरसों का मामला हो या और भी कई चीज़ें जो चल रही हैं मदरसों, मदरसा, क्या लगता है कि आज
नहीं, ये सिर्फ हवा बनाया जाता है। हमारे पास चार्ज है ना, अभी तो हम अध्ययन कर रहे हैं, कुछ चीज़ें छन के आई, जैसे वक्फ बोर्ड की ज़मीनें हैं, तमाम उसमें फर्जीवाड़े हुए हैं, ऐसी सूचनाएं मिल रही हैं, अवैध कब्जे हुए हैं। अब इस संबंध में हम लगे हैं, पता करा रहे हैं, कहीं भी अवैध कब्जे नहीं होने देंगे। जो गलत करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, जो सही है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, ये हम गारंटी देते हैं। मदरसे सही है, मान्यता प्राप्त है, वो मदरसे अगर ग्रांटे ग्रांट है तो कोई कार्रवाई नहीं। अवैध अगर मदरसे चलते होंगे तो भाई उनसे कहूँगा कि उसका जो अपना रजिस्ट्रेशन जो नियम है उसको करा लें, नहीं तो अवैध तो भाई चाहे किसी का भी हो, मकान गिर रहे हैं अवैध, तो उससे तो अवैध तो नहीं चलने दिया जाएगा।
एक आखिरी सवाल रहेगा, उसको लेकर के वजीरगंज थाने में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की बात कही गई है। उन्होंने जो बयान दिया था उसमें उन्होंने ये बात कही थी जिसमें चार हाथ वाली लक्ष्मी कैसे पैदा हो सकती है, इस प्रकार के देवी देवताओं के प्रति उन्होंने कई अनर्गल टिप्पणी करी।
कि वो मानसिक संतुलन खो बैठे थे जब तक सपा में थे। उसका खामियाजा ही है कि लोग कोर्ट में अपना, अब कोर्ट का आदेश है, आदेश का पालन दरोगा को करना है, अब वो करे धरें, हम लोग चुनाव की तरफ चले हैं।